नमस्कार साथियों, this is me Amit, LearnoHub में आपका स्वागत है। LearnoHub the free learning platform, जहां आप पढ़ सकते हैं Maths, एसएसटी, Science जैसे सब्जेक्ट, वो भी एकदम फ्री में, एट LearnoHub.com। देखिए, जैसे कि हम स्क्रीन पर देख ही सकते हैं, आज की वीडियो में 13.3 के क्वेश्चंस फिनिश करने वाले हैं। और साथ ही साथ अगर आपने Surface Areas and Volumes का वन शॉट वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो जाकर उसको देख लीजिए। तो इसी के साथ स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो देखिए भाई, आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, चलिए सोल्व करते हैं इसको। देखो भाई, diameter of the base of a cone, cone का जो है हमको डायमीटर दिया हुआ है कितना, 10.5 सेंटीमीटर। इसका मतलब यहां से रेडियस हम लोग निकाल सकते हैं, हाफ हो जाएगी इसकी, ठीक है। अब देखो जी, and, and its slant height, slant height कितनी दे रखी है भाई, 10 सेंटीमीटर। स्लांट हाइट को एल से डिनोट करते हैं, 10 सेंटीमीटर यहां पर लिख दीजिए। पूछा क्या इसमें, curved surface area, curved surface area of cone, ये हमको पूछा हुआ है। क्लियर है? चलो जी, अगर हम कर्व्ड Surface Area की बात करते हैं तो वो होता है हमारा पाई आर एल। पाई की वैल्यू 22 अपॉन में 7 लिख सकते हैं। रेडियस हमारी कितनी है, 10.5 अपॉन में 2 है। स्लांट हाइट जो कि एल है वो कितनी दे रखी है हमको, 10 दी हुई है। पॉइंट हटाया, नीचे एक जीरो आ गई, ये 11 टाइम्स जाएगा और ये सेवन वन ज़ा और सात पंजे पैंतीस, फिफ्टीन टाइम्स दस से ये 10 कैंसिल आउट हो जाता है। ऊपर बचा हमारे पास में 11 और 15, इनकी मल्टीप्लाई करेंगे, ग्यारह पंजे पचपन, पाँच, ग्यारह और पाँच कितना, सोलह, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आ चुका है हमारा curved surface area of cone. तो इसी के साथ ये क्वेश्चन खत्म होता है। तो देखिए भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। देखो इसमें क्या दे रखा है, find the total surface area of cone. Cone का जो है टोटल Surface Area की यहां पर बात की गई है, if its slant height is 21 metre, ठीक है, and diameter of its base, base का जो डायमीटर दे रखा है वो कितना है, 24 मीटर अपने को दे रखा है। क्लियर है? चलो जी, तो सबसे पहले जो गिवन चीजें हैं उनको लिख लेते हैं। स्लांट हाइट कितनी है, 21 मीटर है। डायमीटर दिया हुआ है हमको 24 मीटर, यानी कि रेडियस हमारी कितनी हो जाएगी, 12 मीटर हो जाएगी क्या, ठीक है। चलिए अब इसमें पूछा क्या अभी, टोटल Surface Area इसमें पूछा है, टोटल Surface Area इसमें पूछा है।
तो चलिए इसको फटाफट से निकालते हैं। पाई आर एल प्लस में आर, ये फॉर्मूला होता है हमारे पास में total surface area of cone का, ठीक है जी। अब सीधा सीधा यहाँ पर वैल्यूज ही हमको पुट करनी है। 22 अपॉन में 7, रेडियस कितना है हमारा 12 है और इसकी जो लेंथ है वो है 21 प्लस में 12, करेक्ट है जी। देखिए भाई 22 अपॉन में 7 इंटू में 12 इंटू में ये कितना हो जाएगा 3 और ये भी 3, करेक्ट है जी। चलिए जब आप इसकी मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तो ये कुछ 1244.57 ऐसा कुछ करके आएगा अप्रोक्स में, सेंटीमीटर मीटर में है ना ये तो, ठीक है जी, ये मीटर में है बच्चों, ठीक है, ये मीटर है आपका, करेक्ट है। चलो जी, तो इसी के साथ में ये क्वेश्चन आपका समाप्त होता है। ये कैलकुलेशन आप लोग ठीक तरीके से कर लीजिएगा, ठीक है। चलो जी, देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, चलिए सोल्व करते हैं इसको। देखो भाई, curved surface area of a cone, इस बार कर्व्ड सरफेस दे दिया है किसका, कोन का, कितना 308 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। And its slant height is कितना 14 सेंटीमीटर, क्या दे दी इसकी स्लांट हाइट हमको दे दी है, ठीक है। फर्स्ट पार्ट में क्या करना है कि radius of the base, base की जो रेडियस है वो हमको निकालनी है, ठीक है। सेकंड में बोला है total surface area of the cone, तो फटाफट से फर्स्ट पार्ट की ओर चलते हैं। देखिए फर्स्ट पार्ट की अगर बात करें तो इसमें रेडियस हमको निकालनी है, रेडियस हमको निकालनी है और C S A curved surface area यानी कि वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हमको दे रखा है कितना, 308 सेंटीमीटर स्क्वायर, करेक्ट है। चलिए स्लांट हाइट जो कि एल होती है ये कितनी है, 14 सेंटीमीटर अपने को दी हुई है, क्लियर है जी। देखो सी एस ए ऑफ कोन कितना होता है, कर्व्ड सरफेस एरिया होता है इसका पाई आर एल 22 अपॉन में 7, रेडियस हमारी तो इसको निकालना ही है, ठीक है जी। और लेंथ कितनी दे रखी है इसमें 14 दी हुई है और ये किसके बराबर दिया हुआ है हमको, 308 के बराबर हमको दे रखा है, करेक्ट है जी। 22 से इसको काटेंगे, 22 से कम 22 कितना 8 बच जाएगा, 22 चौका 88, 14 से ये 14 कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से ये इधर चला जाएगा, 7 क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगी तो इधर बच जाएगा आर, तो आर की वैल्यू आ जाएगी 7 सेंटीमीटर, ठीक है जी। 7 सेंटीमीटर क्या आ गई हमारी आर की वैल्यू। अब इसके बाद अगर सेकंड पार्ट की बात करते हैं, सेकंड पार्ट की अगर बात करें तो टोटल सरफेस एरिया इसका निकालना है। तो टोटल सरफेस एरिया जो है ऑफ कोन कितना होगा इसका, पाई आर एल प्लस में आर, करेक्ट है भाई। 22 अपॉन में 7, रेडियस हमारी कितनी आई है यहाँ से 7 आ चुकी है, और लेंथ इसकी कितनी दे रखी थी 14, प्लस में रेडियस हमारी 7 ही है। ठीक है जी, 7 से ये 7 कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ बचा 22 और इधर कितना 14 और 7 में ये हो जाएगा 21, इक्कीस दूनी बयालीस चार, इक्कीस दूनी बयालीस और 4 कितना छियालीस, चार सौ बासठ सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आ चुका है हमारा क्या, total surface area of cone. ठीक है जी, चलिए इसी के साथ ये क्वेश्चन खत्म होता है। तो देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, चलिए सोल्व करते हैं इसको। देखो क्वेश्चन में बोला कि a conical tent is 10 metre high, उसकी जो हाइट दे रखी है एक कोनिकल शेप का हमारे पास में टेंट है, कितनी दी हुई इसकी हाइट, 10 मीटर की उसकी हाइट दे रखी है। And radius of its base, base का जो रेडियस दे रखा है वो है 24 मीटर। ठीक है, फाइंड फर्स्ट पार्ट में वो बोलता है कि slant height of the tent. Second में क्या बोलता है, cost of the canvas required to make the tent. Canvas वही होता है जिसको तंबू सा नहीं बोलते, ये बीच में डंडा सा होता है, इधर ये टेंट हमने लगा दिया, तो ये जो ढांचा सा बनता है ना, इसी को बोलते हैं कैनवस। ठीक है, चलिए भाई, if the cost of 1 metre square, अगर एक मीटर स्क्वायर एरिया पर खर्चा जो आता है हमारा वो 70 रुपीज़ है। ठीक है, तो टोटल खर्चा कितना आएगा वो हमको बताना है, उसके लिए इसका एरिया फाइंड आउट करना पड़ेगा। एरिया कौन से वाला फाइंड आउट होगा, देखिए जो तंबू में जो कपड़ा सा या जो भी कुछ इस्तेमाल होता है इसमें ऊपर, वो जाहिर सी बात है ज़मीन पे तो इस्तेमाल नहीं होगा, यहाँ पर तो इस्तेमाल नहीं होता ना वो। तो इसका मतलब जब ये हिस्सा गायब होता है नीचे वाला और केवल ये इसका एरिया हमको निकालना होता है चारों तरफ का, उसे क्या बोलते हैं, कर्व्ड Surface Area बोलते हैं, curved surface area of cone. ठीक है, तो वही हमको यहाँ पर कैलकुलेट करना पड़ेगा। फिर उसके बाद में 70 से मल्टीप्लाई कर देंगे, टोटल जो कॉस्ट होगी वो हमारी आ जाएगी। ठीक है, चलिए अभी फर्स्ट पार्ट की तरफ चलते हैं भाई। अच्छा, गिवन क्या क्या है एक बार वो भी लिख लेते हैं। रेडियस हमारी 24 मीटर इसकी दी हुई है, हाइट कितनी दे रखी है भाई इसकी, 10 मीटर अपने को दे रखी है। फर्स्ट पार्ट में क्या निकालना, स्लांट हाइट हमको निकालनी है। फिर उसके बाद में हमको क्या निकालना है, कर्व्ड Surface Area. चलो जी, देखिए फॉर्मूला हमारे पास में होता है L square is equal to R square plus में एच स्क्वायर। ठीक है, यही फॉर्मूला होता है भाई। एल की जगह देखिए, एल तो हमको निकालना ही है, आर की जगह क्या लिखेंगे, आर है हमारा 24, आर 24 है, 24 का स्क्वायर करेंगे तो ये होता है 576। एच की जो वैल्यू है वो है 10, 10 का स्क्वायर हो जाएगा 100, एल स्क्वायर आ जाएगा 176। ये स्क्वायर उस तरफ जाएगा, रूट हो जाएगा तो ये 26 बन जाएगा, 26 26 676 होते हैं। तो एल की तो वैल्यू आ चुकी है हमारे पास में 26 मीटर। ठीक है जी, अभी देखिए भाई, अब हमको निकालना है इसका कर्व्ड Surface Area जो कि होता है पाई आर एल।
ठीक है, चलो अब देखिए 22 अपॉन में 7 इंटू में आर कितना था हमारा 24 था और एल था हमारे पास में, एल आया था 26। ठीक है, यही सब था। हाँ जी, इसको जब आप सोल्व करेंगे तो 1961.14 मीटर स्क्वायर ये इतना अप्रोक्सीमेटली आपका आने वाला है। ठीक है, फिर उसके बाद देखिए अगर कॉस्ट की बात करते हैं, कॉस्ट में उसने हमको बताया है कि भाई वन मीटर स्क्वायर एरिया को कवर अप करने के लिए सेवेंटी रुपीज़ का खर्च यहाँ पर होता है। ठीक है, वन मीटर का हमको पता है खर्चा कितना है, बट टोटल एरिया हमारा ये है, तो दोनों तरफ इससे मल्टीप्लाई करवा दीजिए। ये वन मीटर स्क्वायर की जगह तो बन जाएगा उन्नीस सौ इकसठ पॉइंट फोर्टीन मीटर स्क्वायर। इस तरफ अगर इसकी मल्टीप्लाई करवाएंगे तो यहाँ से ये वैल्यू हमारे पास में आने वाली है कितनी, एक लाख सैंतीस हजार दो सौ अस्सी रुपये। इस एरिया को कवर अप करवाने के लिए इतना जो है अमाउंट हमको खर्च करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए तो कुछ ऐसे आपको ये क्वेश्चन करना था। इसी के साथ ये क्वेश्चन हमारा फिनिश होता है। तो देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, चलिए सोल्व करते हैं इसको। देखो भाई, what length of tarpaulin three metre wide, कितनी लेंथ होनी चाहिए उस टारपोलिन की। टारपोलिन होती है त्रिपाल टाइप सा जो होता है ना, किसी चीज़ के ऊपर कवर करने के लिए जो कपड़ा इस्तेमाल होता है उसको त्रिपाल बोलते हैं हिंदी में, English में उसको टारपोलिन बोलते हैं। ठीक है, उसकी जो चौड़ाई है थ्री मीटर वो वाइड दे रखा है अपने को, उसकी वो लेंथ पूछ रहा है। ठीक है, what length of tarpaulin three metre wide है जो कि उसकी लेंथ क्या होगी, will be required to make a conical tent. ठीक है, चौड़ाई उसकी दे रखी है, लेंथ उसकी हमको निकालनी है। किसकी निकालनी है, to required required to make a conical tent. एक कोनिकल टेंट हमको उस टारपोलिन से तैयार करना है, उस त्रिपाल से हमको एक कोनिकल टेंट बनाना है। ठीक है, जिस कोनिकल टेंट की हाइट है होनी चाहिए हमारे पास में eight metre and base radius, radius होनी चाहिए सिक्स मीटर। ठीक है, देखिए भाई ये बाकी क्वेश्चन अभी बाद में देखते हैं। सबसे पहले तो इसकी जो हाइट और इसकी जो रेडियस है उसको जो है नोट डाउन कर लेते हैं। हाइट है इसकी एट मीटर, रेडियस कितनी है इसके सिक्स मीटर है। यहां से अगर हम इसका एरिया निकालना चाहें, देखिए ये कुछ हमारे पास में इस टाइप से टेंट बनता है, ठीक है। यहां से इसका अगर एरिया निकालना चाहें हम, एल क्या हमारे पास में है? एल हमारे पास में नहीं है, तो सबसे पहले तो यहां से एल की वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं, ठीक है जी। आर, आर क्या है भाई? सिक्स है, छः छंग छत्तीस और ये आठ कितना हो जाएगा, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, तो ये हो जाएगा हमारे पास में सेवेंटी हंड्रेड हो जाएगा ये, और एल की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास टेन मीटर। स्लांट हाइट हमारे पास में आ चुकी है टेन मीटर। अब इसका एरिया हम लोग इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। जब भी हम टेंट बनाते हैं तो उसमें जो ज़मीन वाला एरिया है वो काउंट नहीं होता है, जो चारों तरफ वाला एरिया है वही काउंट होता है, उसको बोलते हैं कर्व्ड Surface Area, करेक्ट है। चलिए जी, तो यहाँ से अगर हम कर्व्ड Surface Area की बात करते हैं तो वो होगा पाई आर एल, ठीक है। पाई की वैल्यू उसने हमको मानने के लिए बोला है थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक है भाई, थ्री पॉइंट वन फोर उसकी वैल्यू मान लेते हैं। आर की वैल्यू कितनी है, सिक्स है, और टेन आई है हमारी एल की वैल्यू, देख लीजिए, ठीक है जी। चलो सिक्स से इसकी मल्टीप्लाई करवा देते हैं भाई, छः चौक चौबीस, दो छः और दो आठ, छः तिया अट्ठारह इंटू में टेन, और ये हो जाएगा हमारे पास में टेन से मल्टीप्लाई होने के बाद में ये कितना है, ये मीटर में है ना सब कुछ, जी हाँ, मीटर स्क्वायर ये एरिया आ चुका है इसका। अब यहां से देखो, उसने बोला ये जो कपड़ा इसके ऊपर इस शेप में जो बनेगा ना, देखिए स्टार्टिंग में तो भाई कुछ कपड़ा हमारे पास में ऐसे ही रहा होगा, ठीक है, ऐसे तो रहा होगा कपड़ा, फिर उस कपड़े को हमने स्टिचिंग वगैरह करके इस शेप में उसको ढाल लिया होगा, ठीक है। देखो जी, अब इसने ये बताया हुआ है कि इसकी जो चौड़ाई है ना, इसकी जो विड्थ है वो कितनी है, थ्री मीटर होनी चाहिए, थ्री मीटर उसकी विड्थ है, और लेंथ इसकी उसने पूछी है, यही तो किया था। देखो जी, अब ये जितना भी कपड़ा ये टेंट को बनने में जो इस्तेमाल हुआ है, टोटल एरिया उस कपड़े का कितना है वो हम निकाल चुके हैं, ठीक है। अब ये देखिए भाई, एक रेक्टेंगुलर शेप होगी यहां से इसकी, एरिया ऑफ टारपुलिन जो कि सी एस ए के बराबर है वो हम निकाल चुके हैं, कितना कितना निकाल चुके हैं भाई, वन एट एट पॉइंट फोर, ये हम निकाल चुके हैं। और देखिए किस शेप के अंदर है ये, ये एल इंटू बी रेक्टेंगुलर की शेप के अंदर है, रेक्टेंगुलर शेप में ये है। यहां से विड्थ हमको दे रखी है कितनी, विड्थ हमको दे रखी है थ्री। तो देखिए यहां से लेंथ हमारी इजीली कैलकुलेट हो जाएगी, ठीक है। और उसने टोटल लेंथ पूछी हुई है। अभी थोड़ा सा क्वेश्चन हमने पढ़ा नहीं था, वो बाकी है, उसको बाद में देखते हैं, पहले इसको कैलकुलेट कर लेते हैं भाई। देखिए तीन छंगे अट्ठारह और तीन दूनी छः, कितना बच जाएगा ये, तीन दूनी छः और ये चौदह, चौदह नहीं चौबीस बचेगा ना ये तो, हाँ चौबीस बचेगा, तो तीन अट्ठे चौबीस, ये मीटर, इतना मीटर उसकी लेंथ अभी आ चुकी है, करेक्ट है। देखिए एरिया फाइंड आउट कर लिया, एरिया फाइंड आउट अगर हमारा हो गया, विड्थ हमको दे रखी है, रेक्टेंगुलर शेप के अंदर ये होने वाला है, एल इंटू बी फॉर्मूला होता है रेक्टेंगल का एरिया निकालने का। एरिया तो भाई बराबर ही रहेगा ना उसका, ठीक है। चलिए तो एरिया इसके बराबर रखवा दिया हमने, वहां से एल की वैल्यू हमारी आ जाएगी कि भाई ये जो कपड़ा इस्तेमाल हुआ इसकी लेंथ कितनी है। ब्रेड तो हमारे पास में थी, लेंथ आ गई। फिर उसके बाद में उसने बोला है व्हाट लेंथ, टोटल लेंथ पूछी थी ना उसने। अब देखिए अब आगे का यहाँ पर कहानी स्टार्ट होती है। Assume that the extra length of material, जिस भी मटेरियल यहाँ पे जो भी इस्तेमाल हुआ है उसकी जो एक्स्ट्रा लेंथ है that will be required for stitching, थोड़ी सी एक्स्ट्रा लेंथ की भी उसमें जरूरत पड़ने वाली है स्टिचिंग करने के लिए, ठीक है। एंड वेस्टेज, कुछ उसमें कटिंग वगैरह जो होगी, कुछ कपड़ा उसमें भी जाएगा, ठीक है जी। इन कटिंग इज अप्रोक्सीमेटली, वो उसने बता रखी है कितनी हुई है वेस्टेज वगैरह और स्टिचिंग करने में कितना है, ट्वेंटी सेंटीमीटर जो है खत्म हो गया वो, ठीक है। यानी कि एक्चुअल में जो उसकी लेंथ रही होगी वो कितनी रही होगी, ये जो हमने लेंथ निकाली है ये और प्लस में ये वाली लेंथ, तो एक्चुअल लेंथ उस कपड़े की, उस टारपुलिन की कितनी थी वो हमारी आ जाएगी, जैसा कि क्वेश्चन में यहाँ कहा गया था कि भाई व्हाट लेंथ ऑफ टारपुलिन, कितनी लेंथ उसकी हमको चाहिए होगी, ठीक है। अभी देखिए तो यहां से अगर हम देखें टोटल लेंथ, टोटल लेंथ की अगर हम बात करते हैं ना, एक तो ये लेंथ हमारी यहां पर आई ही है, ठीक है, प्लस में जो स्टिचिंग वगैरह के अंदर जो इस्तेमाल हुई है या वेस्टेज के अंदर इस्तेमाल हुई है, स्टिचिंग करने में जो इस्तेमाल हुई है। अब देखिए ये 20 सेंटीमीटर अपने को दी हुई है, सारी कुछ चीजें यहाँ पर हमारे पास में किस में है, मीटर के अंदर है, तो यहाँ से 0.2 मीटर हमारी ये लेंथ आ जाएगी। 62.8 प्लस में 0.2, तो टोटल ये आ चुकी है अभी हमारी 63, ठीक है, 63 मीटर। तो टोटल लेंथ जो थी ना हमारी, टोटल लेंथ जो थी ये आ गई हमारी 63 मीटर।
ठीक है जी, आया समझ में? तो ऐसे कुछ ये क्वेश्चन आपको करना था। ठीक है, चलिए तो इसी के साथ अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर है, चलिए सोल्व करते हैं इसे। देखो भाई, the slant height and base diameter of a conical tomb, ठीक है, कितनी कितनी दे रखी है भाई? स्लांट हाइट तो 25 मीटर दे रखी है और जो डायमीटर है हमारा वो दिया है 14 मीटर, ठीक है, रेस्पेक्टिवली। अब उसके बाद में देखिए, find the cost of white washing, white washing its curved surface at the rate of इतना। व्हाइट वॉशिंग का मतलब वो सफेदी करने की उस पर बात कर रहा है, ठीक है जी। कर्व्ड Surface Area पर उसको व्हाइट वॉश करवाना है और जिसका खर्च आता है दो सौ दस रुपये पर 100 मीटर स्क्वायर। हर एक 100 मीटर स्क्वायर एरिया को कवर अप करने के लिए कितना खर्च आता है? दो सौ दस रुपये का खर्च आता है, ठीक है। चलो जी, तो फटाफट से इसको लिख लेते हैं भाई। ये एल जो है, स्लांट हाइट हमारी कितनी है? 25 मीटर दे रखी है। और उसके बाद में अगर बेस डायमीटर की बात करें वो है 14, इसका मतलब कि आर की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास में सेवन, सेवन मीटर हो जाएगी, ठीक है। अभी देखो जी, हमको व्हाइट वॉश करवाना किसको है? उसके कर्व्ड सरफेस को करवाना है। कर्व्ड सरफेस का अगर हमको एरिया नहीं पता होगा तो हम कैलकुलेट ही नहीं करवा पाएंगे कि भाई टोटल खर्चा उसका कितना आने वाला है, ठीक है। चलिए भाई, तो सबसे पहले तो यहां पर सी एस ए जो है वो निकाल लेते हैं भाई। देखिए कर्व्ड Surface Area यानी कि वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल जो है कितना होता है हमारे पास में, पाई आर एल होता है। पाई की वैल्यू 22 अपॉन में 7, आर की वैल्यू कितनी दे रखी है, 7 दी हुई है, और एल यानी कि तिर्यक ऊंचाई जिसको English में स्लांट हाइट बोलते हैं वो है हमारा 25। चलिए भाई, 7 से 7 हमारा कट जाएगा, अब बचता है हमारे पास में 22 इंटू में 25, पच्चीस दूनी पचास, पाँच और पचास और ये पाँच पचपन, पाँच सौ पचास मीटर स्क्वायर ये आ चुका है हमारे पास में कर्व्ड Surface Area, ठीक है। अब उसके बाद देखिए, देखिए भाई व्हाइट वॉश करवाने में जो खर्च उसका आएगा, देखिए भाई हर एक 100 मीटर स्क्वायर जो एरिया को कवर करने के लिए जो खर्च हमारे पास में आता है वो है दो सौ दस रुपये का, दो सौ दस रुपये का खर्च होता है, ठीक है। यहां से अगर हम एक मीटर की वैल्यू निकालना चाहें तो कुछ ऐसे निकल सकती है क्या, ये सौ है, इधर डिवाइड में यहाँ पर आ जाएगा इतने रुपए, ठीक है। एक मीटर स्क्वायर में खर्चा कितना है वो हमारे पास में ये है, टोटल एरिया जिसका हमको खर्चा निकालना है वो रहा ये। तो दोनों साइड इसकी मल्टीप्लाई करवा देंगे, 550 मीटर स्क्वायर और ये रुपीज में यहाँ हो जाएगा 210 अपॉन में 100 इंटू में 550। करेक्ट है भाई। ये जीरो से जीरो और ये जीरो से ये जीरो जा चुकी है, ठीक है जी। चलिए अब यहां पर बचता है हमारे पास में 21 इंटू में 55। अभी देखिए भाई, पांच एकम पांच दूनी दस, इक्कीस पंजे एक सौ पांच। देखिए इक्कीस पंजे होता है एक सौ पांच, कैरी दस गया, इक्कीस पंजे एक सौ पांच और दस एक सौ पंद्रह, ग्यारह सौ पचपन रुपीज जो है वो टोटल हमारा खर्चा होने वाला है 550 मीटर स्क्वायर एरिया को कवर अप करने के लिए। करेक्ट है जी। ऐसे कुछ आपको ये क्वेश्चन करना था। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन हमारा समाप्त होता है। तो देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर है, चलिए सोल्व करते हैं इसको। देखो, a joker's cap is in the form of a right circular cone, ठीक है, वो कैप की बात कर रहा है और जो कि किस शेप में दे रखी है, राइट सर्कुलर कोन की शेप में दे रखी है, जिसकी रेडियस है हमारे पास में सेवन सेंटीमीटर, ठीक है, रेडियस दे रखी है और हाइट कितनी दे रखी है भाई, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, ठीक है। Find the area of sheet required to make such ten caps, ठीक है। देखिए भाई कोन की शेप में कुछ हमारी कैप्स दे रखी हैं, टोटल कितनी है, टेन कैप्स हैं ये। इसके अंदर ही जो शीट रिक्वायर्ड है, मतलब कितनी शीट से एक कैप मिलकर बन रही है, इसका एरिया निकालेंगे। कैसे निकालेंगे, कर्व्ड Surface Area निकालेंगे क्योंकि बेस इसमें काउंट नहीं होगा। एक का एरिया निकाल के टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे, टोटल शीट का जो एरिया है कितना बनने वाला या कितना चाहिए इन टेन कैप्स को बनाने में, वो हमारे पास में आ जाएगा, ठीक है। चलो तो यहां से सबसे पहले गिवन चीजें लिख लेते हैं भाई। रेडियस हमारे पास कितनी दे रखी है, सेवन सेंटीमीटर है, ठीक है। और हाइट हमारे पास क्या दे रखी है भाई, हाइट है ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। देखिए एरिया निकालने के लिए curved surface area of cone, ये निकालने के लिए हमको फॉर्मूला दिया होता है पाई आर एल। एल हमारे पास यहां नहीं है तो एल को भी लिखो इधर और कर्व्ड Surface Area को भी यहां पर लिख देते हैं भाई। L square is equal to radius का स्क्वायर प्लस में हाइट का स्क्वायर होता है। रेडियस है हमारी सेवन, सेवन सेवन फोर्टी नाइन और हाइट है ट्वेंटी फोर, ये पाँच सौ छिहत्तर हमारे पास में हो जाता है। नौ और छः पंद्रह, एक आठ और चार बारह और ये छः, एल स्क्वायर की ये वैल्यू आई। 25 25 625 होते हैं तो सेंटीमीटर में यहाँ पर स्लांट हाइट हमारी आ चुकी है। ठीक है, देखो अगर यहाँ से स्लांट हाइट आ चुकी है, यहाँ से हम बड़े इजीली कर्व्ड Surface Area निकाल सकते हैं। कर्व्ड Surface Area क्या होता है? वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल पाई आर एल, 22 अपॉन में 7। रेडियस क्या है? रेडियस हमारी 7 है और एल की जो वैल्यू है अभी अभी हमने निकाली है 25। 7 से 7 गया, 25 दूनी 50, 5 और ये सेंटीमीटर स्क्वायर, 550 सेंटीमीटर स्क्वायर एक कैप का एरिया आ चुका है। ठीक है, चलिए भाई, तो sheet required for 10 caps, 10 into में area of 1 cap, total जो शीट रिक्वायर्ड होगी उन सभी कैप को बनने में, टोटल है कितनी, वो 10 कैप बनेंगी और एक का एरिया कितना आया है हमारे पास में 550, तो ये कितना हो जाएगा भाई 5500 सेंटीमीटर स्क्वायर। इतना टोटल एरिया ऑफ शीट जो है वो चाहिए होगी हमको, ठीक है, 10 कैप बनाने के लिए। क्लियर है? चलिए, तो इसी के साथ ये क्वेश्चन भी हमारा खत्म होता है। तो देखिए भाई, आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन हमारे सामने है, चलिए सोल्व किया जाए इसको। देखो, अब bus stop is barricaded from the remaining part of the road, ठीक है, उसको बैरिकेडेड कर दिया गया बाई 50 होलो कोन्स, ठीक है, होलो का मतलब वो अंदर से खाली है, ठीक है, 50 कोन से उसको क्या कर दिया गया, बैरिकेडेड कर दिया गया। किसको? बस स्टॉप की बात यहाँ चल रही है। मेड ऑफ रिसाइकल्ड कार्डबोर्ड, जो कि जो 50 कोन्स की बात बता रहा है कि रिसाइकल्ड कार्डबोर्ड से वो बने हुए हैं, ठीक है। Each cone has a base of diameter, कितना ये बेस जो है हमारा डायमीटर कितना दे रखा है 40, इसका मतलब रेडियस हम यहां से लिख सकते हैं 20 सेंटीमीटर, इतनी चीज ठीक है, ठीक है भाई। एंड हाइट, हाइट की अगर बात करें तो ये दे रखी है उसकी 1 मीटर, क्लियर है। चलो जी, if the outer side of each of the cones is to be painted, बाहरी जो उसका हिस्सा है, बाहरी जो परत है उसकी, उसको हमको पेंट करना है और उसका खर्चा भी हमको बता रखा है कितना, रुपीज ट्वेल्व पर मीटर स्क्वायर। एक मीटर स्क्वायर एरिया को कवर करने के लिए 12 रुपए का खर्च यहाँ पर होता है, ठीक है। चलो, तो सबसे पहले तो उसका एरिया फाइंड आउट करना पड़ेगा कि भाई कितने एरिया पर वो पेंट होना है, ठीक है। फिर वहां से 12 से उसकी मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो एरिया जो है मतलब टोटल एरिया में 12 की मल्टीप्लाई करने पर टोटल खर्च हमारा आ जाएगा। अब बाद में क्या बोलता है, what will be the cost, वही बता रहा है कि what will be the cost, कितना खर्चा होगा of painting all these cones, सभी कोन्स पर पेंट करने का जो खर्च है वो कितना होने वाला है, ठीक है।
पाई की वैल्यू ये मान सकते हो और टेक अगर ये वैल्यू कहीं आती है क्वेश्चन में तो उसको आप ये लिख सकते हो 1.02। ठीक है जी। देखिए कोन की बात चल रही है, पेंट करवाना है बाहरी हिस्से पर उसके, तो यहाँ से एक तो हमको चाहिए होगी एल, स्लांट हाइट हमको चाहिए होगी, और दूसरी चीज हमको क्या चाहिए होगा, C S A. C S A यानी कि कर्व्ड Surface Area। ठीक है जी। चलो अच्छा, एक और चीज़ यहाँ ध्यान देने वाली है कि जो उसने कॉस्ट बताई है वो बताई है मीटर स्क्वायर एरिया के लिए। मीटर स्क्वायर में एरिया तभी आ पाएगा जब सारी साइड हमारी मीटर में दी होंगी, तो इसको हम मीटर में कन्वर्ट करवा लेते हैं भाई। ठीक है, अब यहाँ से एल की वैल्यू निकाल लेते हैं। आर कितना है, 0.2, ये पॉइंट हटाएंगे नीचे 10 आ जाएगा, इसका स्क्वायर। हाइट 1 मीटर है तो इसका एरिया ये 4 और अपॉन में ये 100 आ जाएगा। ठीक है, ये 1 है भाई, 0.04, इसको डिवाइड करेंगे ये आ जाएगा। एल स्क्वायर की वैल्यू आ चुकी है इतना, और क्वेश्चन में इसकी वैल्यू बता रखी है हमको इतना मीटर। ठीक है, चलिए भाई, अगर ये कहीं आता है तो 1.02 लिख सकते हैं। अब लेंथ हमारी जो है स्लांट हाइट आ चुकी है। अब उसके बाद चलते हैं अपने एरिया की तरफ। अगर एरिया की बात की जाए तो curved surface area pi R L हमारे पास में होता है। पाई की वैल्यू 22 अपॉन में 7, रेडियस हमारे पास में कितनी है 0.2 है, और इसकी जो स्लांट हाइट आई है 1.02 हमारे पास में है। 10 यहां से आ जाएगा, 100 इधर से आ जाएगा, 22 दूनी 44 इंटू में 102 अपॉन में 7 इंटू में 1000। ठीक है, चलिए भाई, अगर इसको हम सोल्व करते हैं तो 44 दूनी 88 तो ये हो जाएगा और 44 एकम 44 ये हो जाएगा। अभी पूरी तरीके से सोल्व इसको नहीं करते हम, ठीक है, बाद में सोल्व कर पाएंगे। इतना एरिया आ चुका है एक कोन का, और टोटल कोन्स कितने हैं, 50 कोन्स है। तो 50 कोन्स का जो एरिया होगा, एक कोन का हमने निकाल लिया है भाई, ठीक है, एक कोन का आ चुका है और 50 कोन का इधर हम ऐसे निकालेंगे, एक जीरो से एक जीरो चली जाएगी, कितना आ जाएगा देखो ये, या इसको एक काम करते हैं, इसको इतना ही छोड़ देते हैं फिलहाल, क्योंकि आगे और भी तो मल्टीप्लाई करवानी है ना।
नीचे बचेगा कितना, टेन। अच्छा टेन ये थाउजेंड था ना इधर, तो ये देखो एक जीरो इधर लगाना भूल गए थे हम, अभी इधर ये सौ बचेगा, ठीक है। चलिए तो ये अभी तक का जो पचास जो कोन है उसका टोटल एरिया हमारे पास में आ चुका है, ठीक है जी। चलिए बहुत बेहतरीन। अब देखो जरा जो उसकी कॉस्ट आएगी, कॉस्ट कितनी आएगी भाई उसकी, हर एक मीटर स्क्वायर के लिए बारह रुपये वो खर्च करवा रहा है। एरिया हमारा टोटल ये है, सौ बचा है, ठीक है जी, सौ बचा हुआ है नीचे। इतना मीटर स्क्वायर ये एरिया है, इसको बारह भाई जब इधर मल्टीप्लाई करवाइए तो इधर भी करवा देंगे। देखिए ये तो हो जाएगा बारह पंजे साठ, साठ में से भाई एक जीरो आ जाएगी, एक जीरो से एक जीरो यहाँ पर कैंसिल आउट हो जाएगी, बचेगा ऊपर छः, ऊपर बचा हमारे पास में छः। अब इसकी मल्टीप्लाई अगर हम इधर करवाएंगे तो छः अट्ठे अड़तालीस, चार अट्ठे अड़तालीस और चार बावन, पाँच, छः चौके चौबीस, चौबीस और पाँच उनतीस, दो, छः चौके चौबीस और दो, चौबीस और दो कितना हो जाएगा हमारे पास में, छब्बीस हो जाएगा। और साथ में ये देखो इधर टेन भी है, ठीक है। चलिए अपॉन में कितना बचा अभी, सेवन इंटू में टेन। इतनी चीज़ क्लियर है भाई। चलो अब इसको करवा देते हैं जी डिवाइड। चाहो तो आप इसको ये करवा सकते हो, पॉइंट लगा दो साथ के साथ में इधर ही, ठीक है। छोड़ो, अब सात से इसको जब हम डिवाइड करवाएंगे तो देखिए सात या इक्कीस, पाँच उनसठ बचा, सात अट्ठे छप्पन, फिर तीन बचेगा यानी कि बत्तीस हो जाएगा ये, तो सात चौका अट्ठाईस, ठीक है, चार बचेगा अड़तालीस हो जाएगा, पॉइंट इधर आ जाएगा तो अड़तालीस बच जाएगा। फिर ये अड़तालीस है तो सात छः बयालीस और ये कितना छः बचा, और फिर सात अट्ठे छप्पन। तो टोटल इतने रुपीस का जो है खर्च हमारा आने वाला है, ठीक है। इन पचास कोन्स का जो एरिया था इतने एरिया पर पेंट करवाने के लिए इतना खर्च हमारा आएगा तीन सौ चौरासी पॉइंट अड़सठ। क्लियर है? तो इसी के साथ ये सारे क्वेश्चन खत्म। तो देखिए भाई इसी के साथ आज के वीडियो के क्वेश्चन समाप्त होते हैं। अगर किसी क्वेश्चन में डाउट रहता है तो वीडियो को दोबारा देख लीजिएगा, ठीक है। तो इसी के साथ मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए पढ़ते रहिए LearnoHub से, क्योंकि LearnoHub फ्री है पर बेस्ट है।